जय श्री श्याम दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल देखा है, आज की वीडियो में हम बात करेंगे मेरे कुछ कुछ व्यूवर्स हैं जिनका मुझे रेगुलर बेस पे कमेंट आ रहा है कि सर हम mutual fund के अंदर जब investment कर रहे हैं, SIP कर रहे हैं, तो उसकी जो इंस्टॉलमेंट है हमको नेक्स्ट मंथ की नहीं बता रहा है, नेक्स्ट से नेक्स्ट मंथ की बता रहा है। क्या हो रहा है, जैसे मान लीजिए अप्रैल के अंदर क्या करा आपने mutual fund के अंदर SIP करी तो उसकी ड्यू डेट कब की होनी चाहिए, मई की होनी चाहिए। लेकिन क्या है, मई में ड्यू डेट शो नहीं हो रही है, ड्यू डेट कब की शो हो रही है, वो हो रही है जून की। तो सर ऐसा क्यों हो रही है, क्या कोई टेक्निकल एरर है या हमसे कोई गलती हो रही है? तो बिल्कुल कंप्लीट आज की वीडियो में जानकारी दूंगा आपको, बिल्कुल लाइव आपको करके बताऊंगा कि प्रॉपर तरीके से अगर आप SIP करते हो तो जो ये दिक्कत परेशानी आ रही है ये एक्चुअल में सभी इन्वेस्टर के साथ ऐसा हो रहा है या कोई टेक्निकल एरर है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों वीडियो शुरू हो उससे पहले मैं विकास स्वागत करता हूं आपका Grow Business Finance Hub में। दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि mutual fund से रिलेटेड हर वीडियो आपको इस चैनल पर मिलती ही रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो सिंपल है दोस्तों, साइड में आपको मोबाइल की स्क्रीन दिख रही होगी, हम चलेंगे दोस्तों हमारी ग्रो एप्लीकेशन पे। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे मैं ग्रो एप्लीकेशन ऑन करता हूँ, मेरा पिन यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ। जैसे ही मैं पिन एंटर करता हूँ तो मुझे SIP करनी है दोस्तों। तो सिंपली मैं यहाँ पे स्मॉल कैप में जाऊँगा, कोई सा भी फंड ले लूँगा, क्योंकि मुझे आपको करके बताना है, ड्यू डेट का जो सॉल्यूशन है वो आपको बताना है। तो सिंपली दोस्तों कोई सा भी फंड ले लेता हूँ, जैसे मैं ले लेता हूँ यहाँ पे केंद्र रेबेको स्मॉल कैप फंड, ठीक है। सिंपल स्टार्ट SIP पे क्लिक करूंगा। जैसे ही मैं स्टार्ट SIP पे क्लिक करूंगा तो देख लीजिए ऊपर की तरफ मैं कुछ भी अमाउंट डाल देता हूं, जैसे मैंने दो हज़ार रुपये डाल दिया। अब मेन खेल दोस्तों यहाँ पे आता है, हम कैलेंडर पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे ये चीज़ देखो, जैसे ही मैं एक तारीख पे क्लिक करता हूँ तो नीचे की तरफ क्या लिखा हुआ है, Next SIP instalment on एक जून। मई नहीं आ रहा है दोस्तों, देखो अप्रैल आता है, अप्रैल के बाद मई आता है, फिर जून आता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बता रहा है दोस्तों, जून, एक जून की इंस्टॉलमेंट बता रहा है, जो मतलब मई की जो इंस्टॉलमेंट है वो नहीं बता रहा है। अगर हम दो तारीख पे क्लिक करें तो यहाँ पे मई लिखा हुआ आ गया, तीन पे क्लिक करें तो मई आ गया, चार पे भी क्लिक करेंगे तो भी मई आएगा। एक के अलावा आप किसी भी डेट पे क्लिक करोगे तो मई आएगा। तो सर ऐसा क्यों हो रहा है? तो देखो यहाँ पे ये चीज समझो, mutual fund हाउस ने क्या कर रखा है दोस्तों, पहले तो ये चीज समझो, ये कोई टेक्निकल एरर नहीं है ना कोई आपसे गलती हो रही है। म्यूचुअल फंड हाउसेस ने एक नियम बना रखा है, वो नियम क्या है? वो नियम ये है कि mutual fund के अंदर जब भी कोई बंदा, जब भी कोई इन्वेस्टर पैसा इन्वेस्ट करेगा, SIP करेगा, फर्स्ट टाइम जब भी SIP करेगा, जैसे मान लीजिए एक्स वाई जेड कोई ऐसा इन्वेस्टर है जो फर्स्ट टाइम mutual fund के अंदर SIP कर रहा है, ठीक है। जैसे मान लीजिए उसने चूज करा है मुझे H D F C small cap के अंदर क्या करना है, SIP करनी है। अब उसने क्या करा, अप्रैल के मंथ में क्या करा उसने, अगर SIP करी तो क्या होगा दोस्तों, इसकी जो SIP है ना, जो इसका फर्स्ट पेमेंट है, फर्स्ट पेमेंट दोस्तों उसको 30 दिन कंप्लीट होने चाहिए, 30 दिन का सर्किल कंप्लीट होना चाहिए। अगर 30 दिन का सर्किल कंप्लीट हो जाता है तो उसकी जो ड्यू डेट रहेगी वो नेक्स्ट मंथ की मिल जाएगी। अब यहाँ पे क्या दिक्कत आ रही है, जैसे हम एक तारीख पे क्लिक करते हैं तो हमको कहाँ की दिखा रहा है, जून की दिखा रहा है। अब जून की क्यों दिखा रहा है, देखो आज की डेट क्या है दोस्तों, 2 तारीख। मैं ऊपर दिखा देता हूँ आपको, देखो ऊपर दिख रही होगी 2 तारीख, ठीक है। चलिए 2 से लेकर 10 तक हमारी कितनी डेट हो गई, ये जितनी भी डेट की बात कर रहा हूँ अप्रैल महीने की कर रहा हूँ। टोटल कितनी डेट हो गई दोस्तों, यहाँ से 9, 2 तारीख से 10 तारीख तक कितने दिन हो गए हमारे, 9 दिन हो गए। अब 11 तारीख से लेके 30 तारीख तक कितने दिन हो गए हमारे, ये हो गए हमारे टोटल 20 दिन, ठीक है। अभी महीना किसका है दोस्तों, अप्रैल का है तो 30 का होता है, आज 2 तारीख है, ठीक है। अब 1 तारीख को लेंगे, ये 1 तारीख कौन सी है, मई वाली। तो सिंपल यहाँ पे कितने दिन हो गए हमारे देख लीजिए, 9 और 20 कितने हो गए, 29, 29 और 1 30। ये 30 दिन कब कंप्लीट हो रहे हैं दोस्तों हमारे, 1 मई को, 1 मई को कंप्लीट हो रहे हैं। इसलिए क्या है, जब हम 1 मई को SIP करते हैं तो जून की इंस्टॉलमेंट बता रहा है, ठीक है। अगर मान लीजिए हम 2 तारीख, दो, जैसे मान लीजिए हम 2 मई ले हुए यहाँ पे, 2 मई को कितने दिन हो जाते हैं हमारे, 31, 31 दिन हो जाते हैं। लेकिन सर्किल कितने दिन का है, 30 दिन का है, 31 दिन हो जाते हैं। इसलिए क्या है, 2 तारीख को जैसे ही आप क्लिक करोगे तो इंस्टॉलमेंट कब की बताएगा, 2 मई की। अप्रैल के बाद मई आता है तो मई की बताएगा। कहने का मतलब है आप जिस दिन भी SIP कर रहे हो उस दिन से आपको कैलकुलेट करने हैं 30 दिन। अगर आपके 30 दिन पूरे के पूरे कैलकुलेट हो जाते हैं तो आपकी जो नेक्स्ट मंथ की इंस्टॉलमेंट है वो आपको मिल जाएगी। अगर 30 दिन का सर्किल प्लेट है वो कंप्लीट नहीं होता है तो आपको क्या होगा, जो नेक्स्ट मंथ की इंस्टॉलमेंट है उसके भी नेक्स्ट मंथ की इंस्टॉलमेंट शो होगी। यहाँ पे इजी में सिंपली थोड़ा आपको बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए कोई भी एक इन्वेस्टर है एक्स वाई जेड, जैसा कि मैंने बताया, मान लीजिए इसके पोर्टफोलियो में 5 फंड हैं, ठीक है, पहले से investment कर रखा हो या नहीं रखा हो कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। लेकिन अगर किसी नए फंड के अंदर आप investment कर रहे हो, जैसे मान लीजिए H D F C fund है, इसके अंदर ये फर्स्ट टाइम investment कर रहा है, तो क्या होगा आपको ये देखना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए अभी की आज 2 तारीख है, तो सिंपली दोस्तों अगर मैं अभी 2 तारीख की इसमें SIP करूंगा तो मुझे मई की ड्यू डेट मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन मान लीजिए सर कल हमारी 3 तारीख हो जाएगी, आज 2 तारीख है तो कल 3 तारीख हो जाएगी, तो सर कल की अगर डेट में, अगर मान लीजिए कल की डेट में अगर मैं SIP करता हूं और 2 तारीख की डेट चूज करता हूं तो क्या होगा, तो क्या होगा अगर आप इस हिसाब से कैलकुलेशन करोगे तो दो, 2 तारीख को क्या होगा, जैसे मान लीजिए आज 2 तारीख है तो 2 तारीख के हिसाब से कैलकुलेशन करी, अगर मान लीजिए 3 तारीख के हिसाब से कैलकुलेशन करूं तो ये कितने दिन हो गए, 3 से 10 8 दिन हो गए, और 11 से 30 कितने हो गए आपके टोटल 20 दिन ये हो गए आपके, ठीक है।
और एक तारीख की है और दो तारीख की है, ये कब की है? मई की। टोटल कितने दिन हो गए आपके? टोटल तीस दिन। तीस दिन कम कंप्लीट हो रहा है आपके दो मई को, और यहाँ पे तीस दिन कम कंप्लीट हो रहा है आपके एक मई को। जिस दिन तीस दिन कंप्लीट होंगे उसके नेक्स्ट डे की अगर आप इंस्टॉलमेंट करते हो, एसआईपी की डेट चूज करते हो, तो आपको नेक्स्ट मंथ की ड्यू डेट मिल जाएगी। तो सिंपल सा दोस्तों ये लॉजिक था, ज़्यादा आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जब भी आप एसआईपी करो तो बस आपको आपकी डेट देखनी है कि हम जिस डेट को एसआईपी कर रहे हैं वहां से हमारा जो सर्किल है तीस दिन का कंप्लीट हो पा रहा है या नहीं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में जो आपको शाम को आठ बजे मिलेगी। जय श्री श्याम दोस्तों, जय श्री राधे।